जय हिंद दोस्तों, किसी की यदि रेडिंग एंट्री ज्यादा है तो क्या फौज उसे डिसमिस कर सकती है? डिसमिस कर सकती है तो क्या उसकी पेंशन रोक सकती है? या पेंशन के लिए 15 साल सर्विस से यदि कम है बंदे की और आप फौज फोर्सफुली उसको निकाल देती है और उसको पेंशन नहीं देती है, ये कहां तक सत्य है? हाँ जी दोस्तों, छोटा सा एक एडवोकेट है मेरी, उनसे बात हुई और उन्होंने ये मुझे एक ऑर्डर भेजा। यह 19 जनवरी 2024 में एक ऐसे बंदे को न्याय मिला, पैसा मिला, एरियर मिला, जिसको सुनकर के आप हैरान हो जाओगे। यानी भर्ती कब का है, कब रिटायर्ड हुआ और केस अभी हुआ। यानी उसने सोचा कि यार एक बार हम ट्रायल कर ही लेते हैं, और जब बात बनती है ऊपर वाला साथ देता है तो मनुष्य भी उसका साथ देने लगता है। और थोड़ी मेरी, अब मैं आपके साथ ले चलता हूं, ब्लैक एंड व्हाइट चीजें हैं जो कि हमारे पास हैं। Court number one, armed forces tribunal, principal bench, New Delhi. आप समझ सकते हो ये केस नंबर है दो सौ सात अब्लिक दो हजार चौबीस, M A two six three oblique two zero two four. Applicant है सवार नेवल सिंह, यानी रिटायर्ड है सवार, यानी आर्मड का जवान है। और respondent union of India was applicant हैं mister Navneet Krishna Mishra advocate and Pattabhi Ram advocate हैं। Honourable justice Rajendra Menon chairman person, honourable rear admiral Dheeraj Vij member हैं। ऑर्डर है nineteenth January 2024। Keeping in view the averment made of the miscellaneous application file by so and so, so and so, so and so. फिर होता क्या है इसमें, आइए। Issue pass an order directing the respondent to consider case of the applicant, grant of service pension and other consecutive benefit after condoning the shortfall deficiency of 167 days below 1 year in qualifying service of pension in Indian Army and provide the same with effect from the date of discharge either 26th July 1978। यानी ये ऑर्डर है, इसमें लिखा गया है यदि किसी की सर्विस एक साल से कम है इनकी, अ, सवार नेवल सिंह की 167 डेज यानी 15 साल से कम है, 1978 में रिटायर्ड हुए थे, 1964 में ये भर्ती होते हैं और ड्रिंक की वजह से, अल्कोहल डिपेंडेंसी सिंड्रोम की वजह से फोर्सफुली डिस्चार्ज कर दिया जाता है, इन्हें पेंशन नहीं मिलती है, ये परेशान होते हैं, जिंदगी भर स्ट्रगल किया। 78 से 2024 का डिसीजन है, जरा देखिए, देर है अंधेर नहीं है। या आपको विश्वास रखना होगा कानूनी व्यवस्था के ऊपर, और ये विश्वास के लिए ही मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूं। अब इनको न्याय मिलता है, और न्याय मिलता है, न्याय में कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या-क्या अर्गूस होते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो ये ऑर्डर है, वो न्याय उन्हें मिल गया है। मैं यहाँ पे आपको बताता हूं डायरेक्ट, और उनको बुलाए 12% उनको जो टाइम दिया है, उसके बाद Any order relief which our honorable, uh, tribunal may deem fit and proper the fact of circumstances of the case along with cost of so and so, so and so, so and so. इसके साथ मैंने वकील साहब से बात किया, क्या आपके जो ऑर्डर आप किसी को न्याय दिलाते हो एमओडी इंप्लीमेंट कर पाती है नहीं कर पाती, सच बताना। उन्होंने कहा है कि ओबेसिटी केसेस को, डिसेबिलिटी को लेकर सब जगह, आ, इंप्लीमेंट हो रहे हैं और मिल रहे हैं। आप, आपके लिए जानकारी बताओ तो ये हमने कहा मिलेगा, बोला 100% मिलेगा सर। अब क्या है, जरा ब्रीफ हिस्ट्री सुन लेते हैं। The applicant was enrolled in the Indian Army on thirtieth January 1964 and he was discharge on 25th July 1978 after rendering qualifying service of 14 years 6 months and 13 days. Hence there is a shortfall is less than 1 year in eligibility for pension. यानी 14 साल 6 महीने सर्विस करके उसको बाई फोर्सफुली निकाल दिया जाता है और वो सर्विस पेंशन का हकदार नहीं होता है। पूरा जीवन उसका बिना पेंशन के निकला, लेकिन अब कहते हैं अंततः उसको उजाला मिला। वाइल्ड लीगल नोटिस डेटेड, अब प्रक्रिया शुरू होती है। जब ये केस आता है तो पहले लीगल नोटिस 10 नवंबर 2023 को एप्लीकेंट के द्वारा दिया जाता है उनके सीनियर रिकॉर्ड अफसर को। It is intimated that army number so and so 1036317 ex Sawar Naval Singh has mentioned wrong army number in your legal notice forwarded. उन्होंने कहा है कि ये जो आपने केस भेजा है इसका आर्मी नंबर गलत है। ओके, किसको भेजा? रिकॉर्ड अफसर को। फिर आरटीआई डाली जाती है, आप आरटीआई का देख सकते हो सीरियल नंबर, इंफॉर्मेशन शॉर्ट और इंफॉर्मेशन फर्निश्ड। एसएनआर प्रोसीडिंग डाला जाता है और उन्होंने क्या, आप क्या कह रहे हैं, in this connection it is inform that you your service document have already been destroyed on completion of its mandatory retention period, hence your request is untenable. यानी आप अब इनके बारे में हमसे पूछ रहे हो, भैया हमने तो जला दिए इनके कागज, जो कि फौज की एसओपी कहती है, हम इसका लिए जवाब नहीं दे सकते। पहले क्या बोला, इनका आर्मी नंबर गलत है, और यहीं पर जज साहब ने इस केस को पकड़ लिया, एक क्लॉज मिला। क्लॉज को फिर आगे कैसे कैरी, कैरी ऑन किया। Dissatisfied with your above applicant has filed present OA. The question of the maximum condonation in qualifying service for grant of pension is no longer. It has been dealt with great length of full. उन्होंने कहा है क्या किसी को 15 साल सर्विस न कर दी, करने दी जाए और 14 साल 6 महीने में कोई ऐसा नियम है कि पेंशन न दिया जाए? क्या ऐसा नियम है कि उसको पेंशन दे दी जाए? इसके ऊपर बहुत सारे आ, आर्मी ऑर्डर की तलाश की गई। अब क्या क्या ऑब्जर्वेशन में आया यूनियन, क्या after very detailed exhaustive deliberation on condonation of deficiency in service for grant of service pension, the full bench of this tribunal arrived at the following. क्या क्या चीजों पर उन्होंने विचार किया। As observed above, various government letter and provisions of pension regulation provide for 15 years of qualifying service for grant of normal service pension. However, regulation 125 of the pension regulation 1961 Provided for condonation of deficiency up to 6 month by the respondent, meaning thereby that a person within 14 years 6 month of service could be granted pension by condoning the shortfall 6 month. उन्होंने कहा है कि एक साल का प्रावधान है, छः साल का, एक छः महीने का एक बंदे की स-, आ, सर्विस कम है, तो उन्होंने हवाला दिया। हवाला दिया आप समझ सकते हो कौन सा हवाला, रेगुलेशन 125 1961 का हवाला दिया। फिर उन्होंने गवर्नमेंट लेटर निकाला, ministry of defence vide letter number so and so 2001 का, डेटेड 14 अगस्त 2001, enhance the condonable period up to 1 year provided by the following. यदि एक साल कम है तो किस अथॉरिटी पे दिया जा सकता है, sanction is hereby according the persons of MOD so and so administration, या मतलब किसकी परमिशन, यदि 6 महीने कम है। ये सारी चीजों के तथ्य निकाले गए। ये हमारे और आपको जानना बहुत जरूरी है कि जज साहब ने इन सारे प्रावधानों पर विचार विमर्श किया और उन्होंने एक यानी क्रिस्टल क्लियर ऑर्डर दिया। From the above, it is a crystal clear that the full bench is very categorized, calculate that condonation of shortfall qualifying service of pension can be granted up to 1 year only. Similar view condoning shortfall less than 1 year qualifying service has also taken by a coordinate bench of the tribunal. उन्होंने बहुत सारे चीजों का हवाला देकर के कहा और अंततः जो ऑर्डर है, the shortfall of less 1 year of qualifying service for service pension is a condoned, subject to verification of record and respondent a direct PPO applicant granting service pension. Arrear shall be paid within 4 months from date of receipt of this copy is order. In default, the applicant will be entitled an interest of 6% per annum till the payment mode. ये आपको आदेश, यानी उनको पीपीओ जारी किया जाए, उनको सर्विस पेंशन जारी किया जाए, उनको एरियर जारी किया जाए 4 महीने के अंदर। यदि ऐसा नहीं कहती है तो 6% का आपको इंटरेस्ट पर एनम के हिसाब से देना पड़ेगा। दोस्तों, कहने आप मेरा ऑडियो भी सुन सकते हो, कहने का मेरा मतलब ये है कि, आ, हमेशा होप इज लाइफ, हमेशा आशावादी बने रहिए और चीज़ों को ट्राई करते रहिए, लोगों से बात करते रहिए, कहीं ना कोई भटका है उसको रास्ता जरूर मिलेगा और यही हमारा।